नगर निकाय चुनाव के पहले दौर का नामांकन आज खत्म हो गया है इसी दौरान पुर्वांचुल से लेकर पच्चिमी यूपी तक खासी हलचल भी नसर आई अवद में भी हवा गर्म रही, बुंदेल खंड में भी आरपार का महोल बनता दिखा कई जगों पर उमीद्वारों ने जोश में नामांकन केंदर के बाहर अपने उमीद्वारों की बड़ी तादा जुता ली और इसको लेकर उन्हें कानूनी सक्ती का भी सामना करना पड़ सकता है कल तक उमिद्वारों के लिस्ट जारी करने को लेकर तमाम दल आख मी चौली खेल रहे थे तो अब आर पार के मुकाबले की घड़ी हो चुक निकाय चुनाओं के पहले चरण के लिए नामांकन का चैप्टर प्लोज हो चुका है नामांकन के आखरी दिन प्रत्याशियों का हुजूम उमर पड़ा पहले चरण में 10 नगर निगम, 100 नगर पाली का, 289 नगर पंचायत पर 4 मई को मद्दान होना है पहले चरण में नगर निगम की जिन 10 सीटों पर चुनाओं होना है पिसली बाद ये सभी सीटें भाजपाने जीती थी लेकिन इस बार भाजपाने 10 में से 9 सीटों पर अपने प्रत्याशी बदल दिये हैं जिससे चुनाओं दिल्चस्प हो गया है वारा नसी में मेर पत के लिए भाजपाने अशोग तिवारी को पत्याशी बनाया है जिनके नामांकन में बरी संख्या में भाजपा कारे करता और मंत्री मौजूद विकास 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 और क्यों विकास लेकिन कर रहा है कि बीजेपी का विकास चलावा है और बेरोजगारी के मुद्ध अभी तो आप सुम देख सकते हैं कोई अंधा भी आगे बनारस में देखेगा 2014 के पहले क्या था बनारस आज बनारस क्या है काशी की चुनावी पिचपा समाजवादी पाटी एक बार फिर वाहजपा को टक कर देने के लिए तयार है मेर पत के लिए सपा ने जिस ओपी सिंग को प्रत्याशी बनाया है उन्होंने भी नामांकन भडा और भाजपा को हडाने का दावा ठोग दिया पूरे देश में महंगाई चरम सिमा पर है पुर्वान चल हो या पश्यमी यूपी नामांकन के आखरी दिन हर जगे जोश और उत्साह दिखा मुझे लगता है कि पिछली दो बार से हम रहे थे इस बार पार्तियंता पार्टी निश्चित रूप से जिस तरह का महोल मुझे द यूपी में भाजपा पिसले कई चुनाओं जीत चुकी है ऐसे में उसका जोश साथवे आस्मान पर है विधायक से लेकर सांसर तक जीत का दावा ठोक रहे हैं एक तरफ भगवा बिगेड है तो दूसरी तरफ अखिलेश यादव की लाल सेना मुरादाबाद नगर निगम से सपा के मेर पत्याशी रईसु दिन ने नामांकन भरा और अपनी जीत को लेकर वो पूरी तरह आश्वस दिखे यह लड़ाई इतनी आसान नहीं दिख रही क्योंकि बसपा भी जगे जगे सपा का खेल खराब करने के लिए मैदान में उतर आई है मुरादाबाद से बस्पा ने भी मुस्लिम पत्याशी को मैदान में उतार दिया है जिनके नामांकन में सांसर के साथ साथ तमाम कारेकरता मौजूद रहे निकाय चुनाओं की लड़ाई को लोग सभा चुनाओं से पहले का ट्रेलर माना जा रहा है इसके नतीजे जिसके भी पाक्ष में जाएंगे उसके हौसले मजबूत हो जाएंगे एबीपी गंगा के लिए ब्यूरुरिप एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी